हिजबुल्ला हमास ने अब एक बड़ी कसम खाई है किस तरह से इसरेल को निस्त नाबूत करना है खतम करना है इस बात की कसम अब इन दूनू संगठनों ने खाली है और अपनी तरफ से ऐलान कर दिया है कि अब बहुत जादा दिन इसरेल अपनी मनमानी नहीं कर सकेगा इसी पर बाच्चित करने के लिए मेरे सही होगी मयंक मेरे साथ जुड़गाए है मयंक एक तरह से कहा जाए कि पहले ही वार हो रहे हैं प्रॉक्सिस की तरफ से चाहे वो हिजबुल्ला हो हूती हो या फिर हमास हो और आप तो एक तरह से कह लिए जीए कि एक खबर आई है कि उ अब इस्राइल को मनबानी नहीं करने देंगे इस्राइल अब वो नहीं कर पाएगा वो नगसंखार नहीं कर पाएगा उसे हम खत्म कर देंगे इसके पीची का क्या है सच्च देगे पूरे अरब देशों में इस समय जो है वो अलकसा मस्जित में जो कुछ हुआ था उसकी अब देशी को लेकर प्रोटेस्ट हो रहा है प्रदर्शन हो रहे है ऐसे समय में हिस्बुला की तरफ से जो लडाके है वो एकजुट हुए है और उनकी तरफ से यह कहा गया है कि फिलिस्तीन पर जो हमले हुए या गजा पर जो हमले हुए इसराइल के अब तक बदा लिया अभी हमने देखा कि पिछले 48 गंटे में इस्रेयल में दो एर फोर्स बेस पर जबर्दस थम्ले हुए कई जगा बता जा रहा है कि 10 जगे जो हैं वो हजब ला के जो रॉकेट जो हैं उनसे हमले हुए तो कुल्प मिला के देखिया और उसके तुरन फोरन बाद इस्रेयल की जो एर फोर्स थी उसने लिबनन में तीन जगे एर स्ट्राइक करी और जहां पे जिन जगहों से यह हमले हो रहे थे जो हिजबुल्ला के बेस माने जाते हैं उनको इस्रेयल ने तबाह किया तो देखिए यह लड़ाई जो हिजबुल्ला और इस्रेयल के बीच की लड़ाई जो है वो अब एकदम अपने चरम पे पहुंसती जा रही है इसी बीच में हुती की तरफ से भी बड़ा बयान आया ह हुती के जो चीफ है अबदुलमलिक अल-हुती इन्हों ने कहा है कि फिलिस्तीनियों पे जो हमले हुए है हम इंका बदला लेंगे और हुती के जो संगटन है वो उसने अपील की है कि आप हमारा साथ दीजे और हम एक जुठ हो के बड़ा हमला करेंगे इसे ही कुछ जो है हिजबुला ने भी एलान कर दिया है तो दीजिए जो प्रोक्सी है इरान के यह चाहते है कि इस्रेयल के ओपर तुरंथ हमला हो लेकिन इरान चुछ की आप जैसे पहले हमला नहीं चाहरा है वो इस बात को लेके चाहता है कि पहले पूरी तैयारी हो जाए और उसके बाद ही है तो मतलब यह हो कि किसी तरह से ऐसा नहों कि वार चुरू हो जाए और उसके बाद इरान या उसके सही होगी देश हारने लगें उसमें तो इसले इरान फिलाल एक तरफ तो इरान का नुकलियर प्रोग्राम भी चल रहा है तो इरान फिलाल सीधा हमला करने के मूड में नह इसरेल को चारो तरफ से घेर के हमेशा उलजाये रखें इससे जो है इसराहिल को आप देखें बड़े पैमाने पर नुकसान तो ही रहा है बतलब आप लगातार हमेशा वार मोड में है और दूसरा इसरेल की जनता है उसके उपर भाली दबाव है कि कभी भी वी वार हो सकता है तो उसमें फिर कई सारी चुनातिया होती है वो चाहे प्लिटिकल फ्रंट पे हो एकनॉमिक फ्रंट पे हो तो अब ये निश्चित रूप से देखिए एक बहुत बड़ा रिसोर्स जो है इसरेल के वो लगे हुए है लगातार की एक तरफ तो हिजबुला को काउंटर करन है इरान कहीं हमला ना करे तो नेतन याहु को अपने लोगों की सुरक्षा की पूरी तैयारी करनी है तो ये तो निश्चित रूप से तैह है कि एक बहुत बड़ा एकनॉमिक सेटबैक ये इसरेल के लिए है इसमें कोई दो राय नहीं है और दूसरी तरफ जो है वो लगात इस पूरे इसचाएल और अमरिका को उन्मा कांवला रहा था इसपीड्यों किरना एक इसफेडी सोः不錯 है कि इसका एगिएक इसपीड़ी है कि अगरौस अगरा हमले करता है तो इसरेल को कंटर करें दू गैएगा अगर वे लिब्नान में अगर अगरे टैक होता भी है अग पर उनके टार्गेट करके उनके जुठे कानेों इसको तरगेट किया जहां जहां पे कमांडर मुसाज जयसे अभी काम कर रहा है कि hier हीज़ा पर हीजबॉला की कमांडर की कमांडरो का के ह Israeli की की tempo का सिठ्षाइए लेकिन एक फुल फ्लेजट वार का रूप फिलाल यह नहीं है तो जब तक एरान इसमें खुल के सामने नहीं आता तब तक यह देखिए वार तो नहीं होगा लेकिन वार नहीं भी होगा लेकिन उसके बाद भी लगातार इस्रेल पे जो है वो रॉकेट्स फायर हो रहे हैं रात के समय जो पूरा इलाका जो है यह ऐसा है कि यहां पर कभी भी कुछ भी हो सकता है और प्रोक्सी के हाथ में यह जंग फिलाल प्रोक्सी वर्सेस इसरेल हो रही है और यही प्रोक्सी वर्सेस इसरेल की जो लड़ाई है वो दिन पर दिन खराब होती जा रही है आवाम चाहे कहीं की हो चाहे वो गज़ा के आवाम हो या फिर इसरेल के आवाम हो या किसी और जगह के आवाम हो लेबनौन के आगर सीमा वर्तिक शत्रू की बात की जाए वहां की सभी परिशान है लेकिन इस तरह के हालात से तो ये बिल्कुल नहीं लगता है कि इस तरह की जो लड़ाई है या इस तरह के जो हमले हैं अभी आने वाले दिनों में रुकते नजर आ रहे हैं इस खबर पर लगातार हमारी नजर बनी हुई है आप बने रहे हमारे साथ